मुकेश शर्मा जी वो काफी समय से यूट्यूब पर अपने अंदाज में कहानिया सुनाते हैं और उनकी कहानियों से दुनिया को जीवन का सार मिलता है, कुछ सीखने को मिलता है उन्होंने महाभारत की कुछ अंसुनी, अंकई कहानिया पेश की हैं अपने चानियों पर अब सुना है कि वो दुरियोधन पर कुछ कहानी पेश करने जा रहे हैं दुरियोधन एक ऐसा पात्र है जो कि खलनायक है, खलनायक माना जाता है लेकिन भारत वर्ष में ऐसी भी जगह है जहांपर दुर्योधन पूजा जाता है वो वहाँ पर नायक माना जाता है तो अगर आप इस रहस्य पर जनना चाहते हैं तो आप मुकेश शर्मा जी के चैनल पर जरूर जाईए और उनकी कहानियों का लुथ उठाई है